आज मैं सीतापुर डिस्ट्रिक्ट के हरिहरपुर गांव में आया हुआ हूं और जो मेरी साथ खड़े हैं जयकरण सिंह भदौरिया जी हैं, जो रिटायर्ड डीवाईएसपी हैं। ये जो बाग है ये इनका एप्पल बेर का बाग है, लगभग चार एकड़ में लगा हुआ है। और मैं इसे विशेष रूप से देखने आया हूँ क्योंकि यहाँ की मिट्टी जो है ना, ये दोमट मिट्टी है, जो मेरे यहाँ की मिट्टी है। गर्मी भी उतनी होती है जितनी मेरे यहाँ होती है, उससे दो डिग्री ज़्यादा ही गर्मी होगी यहाँ पर। क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि रामपुर के बाद जो ईस्टर्न यूपी का इलाका है, वहाँ हमारे यहाँ से दो तीन डिग्री टेम्परेचर ज़्यादा रहता है, इसलिए इधर केले की खेती भी होती है। टेम्परेचर कोई इशू नहीं है, ज़मीन सेम है, बरसात का भी कोई इशू नहीं है। तो मुझे जिज्ञासा हुई कि ये जब इनसे बात हो रही थी कितनी आमदनी लेते हैं, तो मैं आज उनका इंटरव्यू करने आया हूँ। तो अब हम भदौरिया जी से बात।
आ, मेरा नाम जयकरण सिंह भदौरिया है और मैं रिटायर्ड डीएसपी हूँ। मेरी उम्र करीब करीब चौहत्तर साल है। मैं आज अपने घर पर हूँ, गांव में मौजूद हूँ और हमारे गांव का नाम है ग्राम हरिहरपुर, जनपद सीतापुर।
अच्छा भदौरिया जी, आपने ये क्यों चुना कि मैं रिटायरमेंट के बाद ये बागवानी ही करूँगा, खेती क्यों नहीं करूँगा?
देखिए त्यागी जी, आमतौर पर आपने देखा होगा कि पुलिस महकमे में जो लोग रहते हैं वो निश्चित तौर पर दूसरों से ज़्यादा क्रियाशील होते हैं। और हम लोग जब महकमे में काम करते थे तब भी जो है 20 घंटे, 21 घंटे, 22 घंटे काम करते थे। और ये चीज़ देर सवेर फिर ये आदत पड़ जाती है काम करने की। मुझे रिटायरमेंट के बाद भी कुछ न कुछ करना था, व्यस्त रहना था। इस वजह से मैंने, चूँकि हमारा, मैं एक किसान परिवार से ही आता हूँ और मेरे पिताजी और उनके पुरखे भी शुरू से खेती करते चले आए थे, तो मैं भी इसी से जुड़ा। खेती, जैसा कि आप जानते हैं कि प्रकृति से जुड़ कर के आदमी जो है जीवन पर्यंत प्रसन्न रह सकता है, और मैंने इसी कारण जो है इसको चुना।
अच्छा सर, ये बताइए, ये जो आपने एप्पल बेर लगाया हुआ है, ये कितने साल का हो गया ये पेड़?
ये मैंने अप्रैल 2020 में लगाया था। ये दो साल से कुछ ज़्यादा हो गया, दो साल तीन महीने हो गए।
दो साल तीन माह।
अच्छा, इसमें अभी तक आपने इसे ये मानकर चलें कि आपने ये 2020 अप्रैल में लगाया था। जी।
जी हाँ 2020 अप्रैल में लगाया।
अच्छा। तो इससे आपने कोई फसल भी ली है अभी तक?
हाँ जी हाँ जब मैंने जिस वर्ष लगाया था अप्रैल में, उसी साल जो है इसमें सितंबर के महीने में फ्लावरिंग हो गई थी और फरवरी मार्च में मैंने इसकी पहली फसल ले लिया था।
अच्छा। अच्छा। 2021 में।
2021 में फरवरी मार्च में मैंने पहली हार्वेस्टिंग किया था और दूसरी हार्वेस्टिंग जो है 2022 में फरवरी मार्च में किया।
अच्छा। सर कितनी फसल मिली थी इससे आपको?
आप ये मान करके चलें कि लगभग एक लाख रुपए की फसल हमको पहली साल मिल गई थी और लगभग नौ लाख रुपए की फसल दूसरी साल।
पहले साल मिली थी। अच्छा। सर ये चार एकड़ में कितने पौधे लगाए हुए आपने?
चार एकड़ में मैंने बाईस सौ पौधे लगाए थे, लगभग लगभग दस बाई दस पे मैंने लगाए थे।
दस बाई दस पर। अच्छा।
चार एकड़ से कुछ ज़्यादा भी हो सकता है।
अच्छा थोड़ा ज़्यादा हो सकता है। अच्छा तो पिछले साल में और इस साल में आपको कितना अंतर नज़र आ रहा है आपके पौधों की इसमें?
अब वर्तमान में जब हम अपने पौधों को देखते हैं तो पिछले साल से जो है काफ़ी बेहतर कंडीशन में मुझे नज़र आ रहे हैं।
अरे इतना तो समझ आ गया होगा। अगर चार एकड़ में हम ये मान लें कि सर इसमें नौ लाख का भी हो गया तो दो लाख पर एकड़ से अधिक की मतलब वो हो जाएगी सेल हो जाएगी इसमें।
जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा सर खाद के बारे में या जो स्प्रे करते हैं उसके बारे में आपका कोई अनुभव है तो बताइए किसानों को।
देखिए, खाद के बारे में तो हमारा अनुभव ये है कि जब हम कोई चीज़ तैयार करते हैं और तो निश्चित तौर पर जो है उपभोक्ता को जो है उसका कोई नुकसान नहीं होना चाहिए खाने से जो है। तो मैंने इसको जो है ऑर्गेनिक मॉडल चुना।
अच्छा।
मैंने इसमें जो है शुरुआत में तो जो है रासायनिक खादों का प्रयोग किया, लेकिन दूसरी साल मैंने बिल्कुल रासायनिक खाद का प्रयोग नहीं किया और ऑर्गेनिक खाद का प्रयोग किया। इस प्रकार अब मैं ऑर्गेनिक ही खाद का ही प्रयोग करके खेती कर रहा हूँ।
कौन सी खाद है सर ऑर्गेनिक जो कर
ऑर्गेनिक खाद में मैंने इसमें मेरठ में स्थित दयाल कंपनी की मैंने अनमोल खाद को डाला और
अच्छा।
Anmol micro Dharti gold
अनमोल माइक्रो मैंने डाला और
अच्छा।
Borophalt humic फर्ट
बोरोफर्ट और ये ह्यूमिक फर्ट और ट्राइकोडर्मा धरती गोल्ड और सूडो अनमोल माइक्रो न्यूट्रेंट।
ह्यूमिक फर्ट अनमोल माइक्रो न्यूट्रिएंट
कितनी मात्रा में डाला सर आपने एक पौधे में?
ये मैंने शुरुआत में पहली साल तो मैंने दिया था इनको अनमोल खाद दिया था 250 ग्राम प्रति पौधा और 10 ग्राम सुपर एक्शन पोटास 10 ग्राम धर, धरती गोल्ड और
पाँच ग्राम बोरोफर्ट दो ग्राम ह्यूमिक फर्ट पाँच ग्राम माइक्रो न्यूट्रिएंट
पाँच ग्राम बोरोफर्ट दो ग्राम ह्यूमिक फर्ट पाँच ग्राम माइक्रो न्यूट्रेंट दिया। ये मैंने ज़मीन में दिया था जो है।
किस समय दिया था सर?
इसको मैंने पिछले साल तो अगस्त के फ़र्स्ट वीक में मैंने दिया था, लेकिन इस वर्ष मैंने इसको जून में ही दे दिया।
ये आपके पौधे हैं जो हम देख रहे हैं, ये कटिंग कब की थी आपने इनकी?
जी। इसकी कटिंग मैंने अप्रैल लास्ट में किया है।
अच्छा, इसका फल भी आप जो है किस तरह का होता है इसका फल तो?
इसका फल शुरुआत में तो जब फल बनता है तो हरे रंग का होता है, लेकिन जब ये सेमी मैच्योर हो जाता है तो इसका कलर लाल हो जाता है, फिर आखिर तक लाल रहता है, पकने पे हल्का पीला।
अच्छा। तो किसान साथियों, ये थे जयकरण सिंह जी भदौरिया और इन्होंने जो ये एप्पल बेर का किया है, ये बहुत ही अपने उससे खुश हैं और इसकी द्वारा जो इसमें मेहनत करते हैं उतनी ज़्यादा मेहनत भी नहीं है और अच्छा रिटर्न दे रहे हैं। दस बाई दस पर लगाए हुए हैं, बहुत घने हो गए हैं ये, आप देखेंगे इसको तो बारह बाई बारह पर भी लग सकता है। हाँ, एक चीज़ मैंने नोटिस की है कि नीचे इन्होंने देखिए ये एक दो तीन चार पाँच छः सात छोड़ी हुई है, जबकि अधिकतर किसान इन्हें चार रखते हैं। तो ये चार रखेंगे। और दूसरी मैंने नोटिस की है कि जो नीचे की तरफ हैं इनको नहीं हटाया है, अगर इनको नीचे वालों को हटा दें तो यहाँ पर घूमने में आसानी होगी और उतनी ऊर्जा पौधे को ऊपर की तरफ मिलेगी और फल उतना ही आएगा। तो सर ये आप कुछ पौधों में कर कर देखना, जैसे इसमें है ये एक, एक दो तीन चार, ठीक है, लेकिन वो जो छोटे वाली उधर जा रही हैं उनको अगर शुरू में ही हटा दे तो ये बहुत अच्छी हो जाएंगी, थोड़ा पौधा ऊपर को चढ़।
जी। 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 जी।
अच्छा सर, आप इसको बांधते भी हैं क्या?
समझते जाना।
ये तो बहुत फैल।
हाँ, इसको जो है रस्सी से, अब फ्लावरिंग फ्लावरिंग के पहले इसको मैं रस्सी से,
अच्छा, इसको बांध, हाँ बांध देंगे,
हाँ फ्लावरिंग के पहले मैं इसको रस्सी से बंधाई कर देता हूँ राउंड शेप में।
हाँ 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 हाँ,
गोल।
ये है। तो किसान साथियों, ये थी एक छोटी सी जानकारी एप्पल बेर के बारे में, और ये मैंने प्रैक्टिकल दिखाया है। बहुत अच्छे इंसान हैं भदौरिया जी। और ए, कल हम Indo Israel centre for excellence in mango जो बस्ती में है वहाँ पर जाएंगे और वहाँ वैज्ञानिकों से बात करेंगे। मैं और भदौरिया जी दोनों जाएंगे, एक इनके जानने वाले हैं वैज्ञानिक, उनसे मिलेंगे, वहाँ भी आपको आम की विभिन्न वैरायटी के बारे में बताएंगे। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।